नमस्कार छात्रों, आज हम उस धरती की संतति है इस पद्य पाठ में निहित द्वितीय चरण का अध्ययन करेंगे। द्वितीय चरण में देखा गया कि यहाँ लड़कों की श्रेष्ठता का बखान सुन के यह लड़कियां भी कहती है कि तुम अब चुप रहो, आप जैसे लोगों को बात करने का ढंग नहीं है, आप अपनी प्रशंसा खुद न कीजिए, चुप रहिए, सुनिए। धरती की लड़कियां है जिस धरती का कुछ कहना है। इस मिट्टी में वीरांगनाएं हुई है, जो वीरांगना झांसी की रानी लक्ष्मीबाई है, जो मरते दम तक उसने अपनी युद्ध भूमि में अपना पूरा जीवन बिताया है। किसी भी कठिन प्रसव परिस्थिति में आकर भी उन्होंने अपना स्थान नहीं गवाया है। उसी प्रकार देखा जाए तो रानी दुर्गावती, रजिया सुल्ताना जैसी मर्दानी वीरांगनाएं जिस मिट्टी में पैदा हुई थी, जिन्होंने लड़ाई के मैदान में अपना अद्भुत पराक्रम दिखाया था। हम उस धरती की लड़कियां हैं जिस धरती पर चांद बीबी जैसी एक महान रानी या महान विभूति ने जन्म लिया। उसी प्रकार इस धरती में रानी पद्मावती जैसी एक महान स्त्री का यहाँ पर जन्म हुआ, जो अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए जिसने अपने प्राणों को भी त्याग दिया। जब अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया था तो रानी पद्मावती ने अपने आप को जौहर करके अपना श्रेष्ठत्व या अपना चारित्र शुद्ध रखा था। उसी प्रकार अगर हम देखते हैं तो रामायण काल में हमने देखा सीता देवी उसी प्रकार की एक महान स्त्री थी, जिसने अपना पत्नी धर्म निभाने के लिए उसने यह राजपद या सब भौतिक सुविधाओं को छोड़कर अपने पति के पीछे 14 साल तक वनवास किया। यह कोई आसान काम नहीं होता, एक महान व्यक्तित्व ही ये सब कर सकता है। उसी प्रकार अगर हम देखेंगे तो सावित्री जो सत्यवान की पत्नी थी, उसने भी सत्यवान के प्राण यहाँ जो यमराज लेकर जा रहे थे उस यमराज से वापस लाए थे। ऐसे महान व्यक्तित्व इस भारत देश में पैदा हुए हैं और ये सब स्त्रियां हैं। इसीलिए लड़कियां लड़कों से कहती है कि आप अपनी श्रेष्ठता का इतना बड़ा घमंड मत कीजिए, क्योंकि यहाँ पर स्त्रियां भी हुई है जो बहुत ही अच्छी वीरांगनाएं थी, जो बहुत ही अच्छी श्रेष्ठ नारियां थी। और यह सब सुनकर लड़कों को भी बड़ा आश्चर्य होता है, उनको भी प्रश्न पड़ता है और वे भी इस मत का विचार करने के लिए उद्युक्त होते हैं और वे उनकी लड़कियों की सब बातें सुनने लगते हैं। और इसके कठिन शब्द मैंने यहाँ पर लिख दिए हैं। धन्यवाद।